जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, हंसते हंसते मुस्कुराते मुस्कुराते आप सभी अपनी तैयारी को कर रहे होंगे। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था तेरे बस की बात नहीं, उन्हीं को अब करके दिखाना है। अब वो समय आ चुका है कि आप सभी का, कि जो इतने दिन से आप लंबे समय से वैकेंसी का इंतजार किया, री एग्जाम डेट का इंतजार किया, अब वो समय आ चुका है। 23 अगस्त को आपका एग्जाम शुरू होने वाला है यूपी पुलिस कांस्टेबल का। और मैंने यही शायरी उसी दिन सुनाई थी जब मैंने 60 दिन का चैलेंज स्टार्ट किया था। और देखिए ऊपर वाले की कृपा इतनी अच्छी है, जिस दिन हमारा 60 दिन का चैलेंज समाप्त हो रहा है ना, उसी दिन आपका एग्जाम है। ठीक है, चलिए तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप सभी ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि यूपी पुलिस कांस्टेबल का री एग्जाम होने वाला है 23 अगस्त से। एक शानदार रणनीति, अंतिम समय में क्या करें। आपको बहुत सारी वीडियोस उन टीचर्स की भी अब मिल रही होंगी जो यूपी पुलिस के बारे में अभी तक उन्होंने एक वीडियो तक नहीं बनाई और यूपी पुलिस के बारे में कुछ एक भी चैनल पर एक क्लास नहीं ली, वो भी आज आकर आपको 20 दिन की रणनीति बता रहे हैं। अगर आप उनके चक्कर में फंस गए तो हो सकता है कि शायद इस बार भी आप यूपी पुलिस का एग्जाम क्वालिफाई ना कर पाए। मैंने बहुत सारी वीडियो देखी है, कुछ टीचर्स को तो यह भी पता नहीं है कि syllabus उनका यूपी पुलिस का क्या है, वो गलत syllabus बताकर लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। मेरे भाई बहन जितने भी देख रहे हैं, आप सभी को मैं बताने वाला हूं, वीडियो को लास्ट तक देखें, बिल्कुल सच्चाई पर बात करने वाला हूं। अब वो अंतिम समय आ चुका है कि आपकी जो मेहनत आपने की है उस मेहनत को सफलता में बदलने का। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। सबसे पहले आप सभी जानते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल 60,244 पद हैं और एक ऐसी भर्ती, एक ऐसी वैकेंसी जो अभी तक की इतिहास की पुलिस विभाग की सबसे बड़ी भर्ती होने वाली है। अगर आप में आप इसमें भी एक सीट नहीं पक्की कर पाए तो हो सकता है कि आपको फिर कहीं ना कहीं कंपटीशन इससे ज्यादा आसान कहीं नहीं देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करते हैं भाई। सबसे पहले शानदार रणनीति। रणनीति क्या है? रणनीति के लिए मैं सीधा लेकर चलता हूं आपको उत्तर प्रदेश पुलिस के ऑफिशियल syllabus पर। यह है उत्तर प्रदेश पुलिस का ऑफिशियल syllabus. देखिए सामान्य ज्ञान के जो टोटल क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे 38 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। कितने क्वेश्चन हैं? सामान्य ज्ञान के टोटल 38 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। सेम वैसे ही सामान्य हिंदी की अगर हम बात करते हैं तो 37 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। यहां पर है संख्यात्मक और मानसिक योग्यता, इसके 38 क्वेश्चन मिलेंगे। साथ साथ मानसिक योग्यता व बुद्धि लब्धि क्षमता और तर्क क्षमता, ये आपको 37 क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, अब देखिए ये जो 37 क्वेश्चन है ये रीजनिंग के हैं। इसमें क्या है, आईक्यू टेस्ट है, आईक्यू टेस्ट के साथ साथ मेंटल एप्टीट्यूड है, ठीक है, रीजनिंग टेस्ट है। साथ साथ ये जो मैथ्स में भी कुछ रीजनिंग एबिलिटी वाला जो पार्ट है, ये क्वेश्चंस आपके रीजनिंग में ऐड होकर आपको मिलते हैं। तो लगभग अगर देखा जाए यहां पर आपके लगभग 55 क्वेश्चन आपको किसके मिलेंगे भाई, रीजनिंग के देखने के लिए मिलेंगे। टोटल 38 और 37 75 क्वेश्चन आते हैं। 75 में से 55 क्वेश्चन आपके किसके मिलेंगे, रीजनिंग के मिलेंगे, और जबकि 20 क्वेश्चन आपको मैथ्स के मिलेंगे। आप कहेंगे सर ऐसा तो ना हो जाए 38 के 38 क्वेश्चन मैथ्स के आ जाए, कैसे आ जाएंगे जब मैथ्स में ऑलरेडी इन्होंने syllabus ही रीजनिंग का दिया है। तो सीधी सी बात है कि रीजनिंग तो आनी ही आनी है ज्यादा। ठीक है, तो ये आपका syllabus रहने वाला है सामान्य ज्ञान और हिंदी। देखिए अब आपको मैं शानदार रणनीति क्या बता रहा हूं। देखिए सामान्य ज्ञान का अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और syllabus को आप देखेंगे, syllabus मैंने यहां पर लगा नहीं, लगाया नहीं है, नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं। देखिए तो वहां पर जब आप जीके वाले syllabus को देखेंगे तो जीके वाले syllabus में क्लियरली उन्होंने टॉपिक बताए हुए हैं कहां कहां से क्वेश्चंस आएंगे। जैसे पुस्तक से रिलेटेड है, मुद्राओं से रिलेटेड है, जनगणना हो गई है, इसी के साथ साथ क्या है भाई, राजधानी वाला हो गया, ठीक है। इसी के साथ साथ कुछ और भी स्टैटिक जीके के आपके कुछ चैप्टर वहां पर गिवन है, तो वो चैप्टर आपको बहुत अच्छे से रीड करने ही करने हैं। जो भी चैप्टर ऑफिशियल वेबसाइट पर गिवन है, आप मैराथन कितनी भी देख लो, जब तक जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो syllabus है वो syllabus अगर वास्तव में आप उसको अच्छे से रीड नहीं करेंगे जो syllabus आपको दिया गया है, तो आपका मैराथन लेना, क्लास लेना बिल्कुल बेकार है। वास्तव में बता रहा हूं, जीके जीएस में एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं अगर आप इस syllabus को प्रिंट आउट निकाल लीजिए और जीके जीएस में ये देखिए कि हमारे ऐसे कौन-कौन से चैप्टर हैं जो syllabus में गिवन है जिनके बारे में अभी तक हमने बिल्कुल नहीं पढ़ा है। syllabus उठाइए, syllabus उठाकर वो सारे चैप्टर अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए और कॉपी पर नोट करके आप केवल और केवल उन्हीं syllabus को पढ़िए, उन्हीं टॉपिकों को पढ़िए जो टॉपिक दिए गए हैं। उनमें से भी कम से कम टॉपिक जितने ज्यादा अच्छे से आप रिवाइज कर सकते हैं उनको करें। अब जैसे वहां दिया गया है, अगर आप देखेंगे वहां पर कुछ स्टैटिक जीके के टॉपिक इस तरीके से दिए गए हैं जो कि रेगुलर पूछे जाते हैं। जैसे वहां पर अगर देखा जाए तो आपको पता है दिवस से रिलेटेड एक क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है, पुस्तकों से रिलेटेड एक क्वेश्चन आना ही आना है, तो इनको याद करके जाइए, ठीक है। इसके साथ साथ हम बात करें यूपी पुलिस में जब भी पेपर होते हैं तो आर्टिकल, जैसे आपको पॉलिटी पढ़नी है तो पूरी पॉलिटी नहीं पढ़नी है, पॉलिटी में थोड़ा सा स्मार्ट तरीका अपनाएंगे, वहां पर आप केवल आर्टिकल पढ़ लेंगे, अनुसूची पढ़ लेंगे और क्या है भाई संविधान संशोधन पढ़ लेंगे, थोड़ा सा बेसिक पढ़ लेंगे। तो मतलब जीके जीएस में थोड़ा सा अगर आप स्मार्ट तरीका लगाएंगे तो आप आराम से 20 से 25 क्वेश्चन सही कर लेंगे, मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं इस तरीके से। अब देखिए आपको सालों की करंट पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, करंट अफेयर्स भी वहां पर syllabus में मेंशन है, जो भी राष्ट्रीय व अंतरराष्ट्रीय जो महत्वपूर्ण करंट होंगी ना केवल वही आपको पढ़नी है, ठीक है। ये नहीं कि बहुत ज्यादा डिटेल में आप करंट पढ़ रहे हैं, पूरा एक साल का रिवीजन कर रहे हैं, वहां दो क्वेश्चन करंट से आए वो भी आप सॉल्व नहीं कर पाए, ठीक है। तो करंट अफेयर्स ये जीके जीएस के लिए जो syllabus आपका गिवन है, मैंने syllabus यहाँ पर नहीं लगाया है, ठीक है, और बाकी मैं आपको दिखा भी दूंगा, इसको आपको पढ़ने वाला है, ठीक है। बिल्कुल सामान्य ज्ञान में वही syllabus आपको पढ़ना है, जो आपको टॉपिक गिवन है वो सत्रह अठारह चैप्टर है टोटल, उनको निकाल के उनमें से आप टॉपिक, छोटे छोटे टॉपिक भी हैं कुछ जो एक एक दिन में आप उन्हें पढ़ सकते हैं, उनको अच्छे से रीड करें तो बहुत अच्छा स्कोर यहाँ कर सकते हैं। ज्यादा ये नहीं कि सिर्फ यूट्यूब की क्लास लें तभी आपका सिलेक्शन होगा, syllabus निकालिए, किसी भी बुक में आपको वो चैप्टर मिल जाएंगे जो चैप्टर ऑफिशियल वेबसाइट पर गिवन है, कुछ एक एक आध चैप्टर को छोड़ दें अगर।
देखिए हिंदी एक बहुत ज्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट है, हिंदी में आप बहुत अच्छे से 30 प्लस स्कोर बड़े आसानी से कर देते हैं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, रस, छंद, अलंकार, वर्णमाला, संज्ञा, सर्वनाम, इनके क्वेश्चन सभी सही करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो गलत करते हैं, लेकिन आपको जो मेन काम करना है ना, देखिए विलोम शब्द जो आते हैं, पर्यायवाची जो आते हैं, साथ साथ साहित्य पुरस्कार हो गए, लेखक हो गए, तो ये कुछ ऐसा पार्ट है, स्टैटिक वाला पार्ट जो रटने वाला पार्ट होता है हिंदी में, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट अच्छा स्कोर नहीं कर पाते। बहुत जो स्टूडेंट अच्छे से रीड करके जाएगा वही केवल केवल अच्छा स्कोर करेगा। इसी के साथ साथ जीके में भी आपके पुरस्कार वाला चैप्टर गिवन है, जीके में भी पुरस्कार आपसे पूछे जा सकते हैं। साथ साथ हिंदी से रिलेटेड जो आपके पुरस्कार हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार हैं जैसे, तो कुछ और भी जो पुरस्कार हैं वो आपको रीड करने हैं। जो लेखक हैं, ठीक है, लेखक एवं उनकी रचनाएं, उसको आप महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो भी हैं, जिस भी सब्जेक्ट से आप हिंदी पढ़ रहे हैं तो वो आप क्या है, जिस भी टीचर से पढ़ रहे हैं वो महत्वपूर्ण रीड कर लीजिए। इसी के साथ साथ भाई मैं आपको बताता हूँ, व्याकरण पर हाँ फोकस करिए, लेकिन इतना नहीं है कि पूरे दिन आप व्याकरण पढ़ रहे हैं। तो साहित्य वाला जो पार्ट है, साथ साथ जो आपका वोकेबुलरी वाला पार्ट है, अगर देखा जाए संधि भी अच्छे से आपको पढ़ के जानी है, विलोम शब्द वगैरह हो गए, ठीक है, पर्यायवाची हो गए, ये ऐसे क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपका पढ़ा हुआ आ गया तो सही है, नहीं आया तो भाई गलत हो जाएगा। तो क्यों ना हम ऐसी चीजों पर फोकस करें जहां गलती होने के ज्यादा चांसेस हैं। संज्ञा, सर्वनाम, वर्णमाला, इन सब में क्या है भाई क्वेश्चंस हो जाते हैं सही, वर्णमाला का क्वेश्चन हो जाता है, लेकिन हमें उन चैप्टरों पर साहित्य भी, भी थोड़ा सा काम करना है। तो यहाँ भी अगर आप अच्छे से रीड करते हैं तो यहाँ तीस प्लस आसानी से कर सकते हैं। अब आता है जो सबसे बड़ा पार्ट है, पचपन क्वेश्चन आपको रीजनिंग के मिलते हैं और 20 क्वेश्चन आपको मैथ्स के मिलते हैं। पिछहत्तर क्वेश्चन का ये आपका पूरा पार्ट मैं आपको बता रहा हूं। देखिए 20 क्वेश्चन मैथ्स के लिए भी इन्होंने क्लियरली नंबर सिस्टम है, एवरेज है और टाइम एंड वर्क है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है, ठीक है, एवरेज है, कुछ चैप्टर हैं, प्रॉफिट लॉस है, जो चैप्टर आपको गिवन है भाई अर्थमेटिक के, बस मेंसुरेशन आ रहा है आपका किसका भाई, एडवांस मैथ का। तो मेंसुरेशन में भी पॉसिबिलिटी है कि टू का क्वेश्चन देखने के लिए मिले, तो आपको मैथ्स को जो चैप्टर है उनको अच्छे से करना है। अब साथ साथ ये वाला पार्ट आता है रीजनिंग का। देखिए आपने देखिए सामान्य ज्ञान के और साथ साथ हिंदी के, इनके आप offline practice set subject wise भी लगा सकते हैं, जिससे कि आपको अपनी तैयारी का स्तर पता चले। साथ साथ अगर आपने मैथ्स को बहुत अच्छे से पढ़ लिया, अब देखिए अंतिम समय में करना क्या है, आपको केवल रिवीजन करना है। देखिए अब ये नहीं कि कुछ नया पढ़ने की कोशिश करनी है। अगर आपको पता है कोई छोटा चैप्टर है, बहुत ज्यादा छोटा चैप्टर है, थोड़ा सा बोलने में दिक्कत आ रही है, तो उस छोटे चैप्टर को आप पढ़ लीजिए अच्छे से, है ना। तो लेकिन नया चैप्टर बहुत ज्यादा पढ़ने की कोशिश ना करें। मैथ्स में जितने भी चैप्टर हैं उनका रिवीजन करना है अच्छे से। अब ये वाला जो पार्ट है ना, मानसिक क्षमता, मानसिक योग्यता एवं बुद्धिलब्धि, जो रीजनिंग वाला पूरा पार्ट है, इसके लिए जितनी ज्यादा हो सके प्रैक्टिस करिए, जितनी ज्यादा हो सके। साथ साथ इन सबको टारगेट करके मैंने 60 डेज का चैलेंज अभी स्टार्ट किया था, बिल्कुल निःशुल्क यूट्यूब पर। तो ये इसी चैनल की अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो 60 दिन का चैलेंज मैंने स्टार्ट किया है। ये इस तरीके से डे वाइज मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाकर दे दी है। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, ये रीजनिंग वाला पूरा पार्ट मैंने यहाँ पर पढ़ाया हुआ है, आप इसे जाकर देख सकते हैं। और वीकली मॉक टेस्ट भी होते हैं यहाँ, ठीक है।
मैं आपको कह रहा हूं कि अगर आप इतना कर लेते हैं तो रीजनिंग में एक भी क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि आउट ऑफ syllabus जाएगा, क्योंकि मैंने जितने भी ऑफिशियल वेबसाइट पर syllabus गिवन है सबको मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। इसी के साथ साथ भाई मैं आप लोगों के लिए हिंदी और जो जीके के जो चैप्टर है ना, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चैप्टर, उन सब पर भी वीडियो आपको बहुत जल्द देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। तो अब आपको देखिए ज्यादा टाइम वेस्ट वीडियो देखने में नहीं करना है, चाहे कोई मैं हूं चाहे वो कोई अदर टीचर है। आपको छह छह घंटा की, आठ आठ घंटा की मैराथन नहीं देखनी है। आपको अपना जो भी नोट्स आपने बनाए हैं, जहां से भी आपने तैयारी की है, उनको रिवीजन करना है, ठीक है। साथ साथ इसी के साथ साथ आगे चलते हैं भाई, ठीक है। तो syllabus मैंने दिखा दिया, इस तरीके से मैंने आपको डे वाइज पूरी रीजनिंग पढ़ाई हुई है, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। क्लियर है? अंतिम समय पर क्या करें अब? अंतिम समय पर अब आपको यही करना है कि जो अगर आपको लग रहा है कि भाई देखिए मॉक टेस्ट देने हैं, अब मॉक टेस्ट भी ये नहीं है कि पूरे दिन भर ही आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं, पढ़ाई कर ही नहीं रहे हैं, तो वीक में बेशक एक मॉक टेस्ट दें, दो दें, ठीक है, तीन दे सकते हैं, बस ये नहीं कि ज्यादा मॉक टेस्ट दे रहे हैं। लेकिन आपको ये करना है अंतिम समय पर जितना हो सके रिवीजन करना है, जितना हो सके रिवीजन करना है, क्योंकि जितना ज्यादा आप रिवीजन कर लेंगे ना उतनी ही ज्यादा चीजें आपके माइंड में रहेंगी। मॉक टेस्ट का ये नहीं कि जो मॉक टेस्ट में आप क्वेश्चंस लगाएंगे वो क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, लेकिन अगर आप अपने नोट्स से रिवीजन करेंगे, जीके हो चाहे हिंदी हो, वो क्वेश्चन जरूर मिल जाएंगे आपको। मॉक टेस्ट बस आपका जो डर है उसको निकालने के लिए होता है, प्रैक्टिस के लिए होता है, मैं कितने टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। तो मॉक टेस्ट तो आपको सॉल्व करना ही करना है। साथ साथ देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जीके का जो syllabus है उसको अच्छे से एक बार आप देख लेंगे, मैं भी आपको अगर कहेंगे तो वीडियो बनाकर बता दूंगा। तो जीके वाला जो पूरा पार्ट है ना, इसमें जो टॉपिक आपको गिवन है, एक एक टॉपिक को अपनी कॉपी पर लिखिए, और कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिनको आप आसानी से पढ़ भी सकते हैं, मैं भी वीडियो बनाकर कुछ चैप्टर आपको दे दूंगा। तो उन टॉपिकों को अब आप तैयार कर सकते हैं, नहीं तो पुराना पूरा रिवीजन करना है और बिल्कुल भी ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, ना ही स्ट्रेटेजी देखने में, ना 20 दिन की देखें ना 30 दिन की देखें। मैं ज्यादा स्ट्रेटेजी पर वीडियो कभी नहीं बनाता हूं, क्योंकि स्ट्रेटेजी जो लोग बता रहे हैं भाई ऐसा जरूरी नहीं है कि स्टूडेंट उसके हिसाब से पास कर जाएगा, वो उनकी अपनी स्ट्रेटेजी होती है, सबकी अपनी अलग अलग होती है। बस आपको ये देखना है syllabus आपके सामने है, जो भी syllabus में टॉपिक गिवन है मुझे वो सब पढ़ के जाने हैं, अगर उससे बाहर पेपर आएगा तो वो सबके लिए आएगा, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है, बहुत ही अच्छे से तैयारी करनी है। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे। और बिल्कुल भी अब वर्दी दूर नहीं है भाई, बहुत नजदीक आ चुकी है, बहुत मेहनत आप लोगों ने की है, अब उस मेहनत को सफलता में आप बदल सकते हैं बड़े ही आसानी से, ठीक है। तो ये एक छोटी सी वीडियो बनाकर मैंने एक रणनीति आपको बताई है, मतलब मेरा मेन उद्देश्य तो यही है, कोई रणनीति नहीं है। जो syllabus में आपको जो चैप्टर गिवन है, जीके में बात करें चाहे हिंदी में चाहे रीजनिंग में चाहे मैथ्स में, भले ही आप जीके में सारे टॉपिक ना पढ़ें, लेकिन जिसको भी पढ़ रहे हैं उसको अच्छे से पढ़ें, उससे बाहर अगर उस टॉपिक से क्वेश्चन आए तो वो आप गलत ना करें, इतना आप करके चले जाइए एग्जाम में। और दूसरा जो आपका एग्जाम होने वाला है वो जो आपके जितना टाइम आप एग्जाम में बैठेंगे वो भी बहुत ज्यादा मैटर करेगा। तो आप सभी के लिए बेस्ट विशेज हैं एडवांस में। हर दिन हमारी चार बजे से क्लास चलती है, साठ दिन के चैलेंज को टारगेट करके। अभी हमारे आ, शायद थर्टी फोर या थर्टी फाइव डेज हो गए, मैं देख लेता हूँ कितने दिन हो गए। अभी अगर इस प्लेलिस्ट में देखें तो आज अभी तक जो टोटल डेज हो गए हैं इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। टोटल जो नंबर ऑफ डेज हो गए हैं हमारे साठ दिन के चैलेंज में, वो हमारे हो गए हैं भाई 35 डेज। अभी इसमें 25 डेज और बचे हुए हैं, लगभग पांच क्लास में और लूंगा, फिर उसके बाद आपका जीके और मैथ्स और हिंदी वाला जो पार्ट है वो भी इसी 60 दिन के चैलेंज में आपको मिलने वाला है। ये कंप्लीट 60 दिन का आपका क्रैश कोर्स चल रहा था, पहले से ही मुझे पता था कि डेट आने वाली है और मैं अपने इस 60 दिन के चैलेंज में रेगुलर लगा हुआ हूं और आगे भी इसे, इसे जारी रहेगा। ये 60 दिन का चैलेंज उसी दिन हमारा समाप्त हो रहा है जिस दिन आपका एग्जाम हो रहा है, ठीक है। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएंगे। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा, आप बता देना भाई, उसे ज्वाइन कर लेना, वहां पर ये क्लासेस का लिंक और पीडीएफ आपको मिलते रहेंगे। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।